हेलो फ्रेंट्स एक बार फिर स्वागत है आप सभी का आपके यूटूब चैनल एवन क्लास पे तो फ्रेंट्स मैथेमेटिकल डिजिनिंग का टोपिक आपका हमने स्टार्ट किया था जिसमें अभी तक आपके तीन क्लास कंप्लिट हो चुकी है आज जो हमारी ये लास्ट क् क्यूशन में कंप्लिट हो जाएंगे ठीक है फिर आप किसी नोट्बुक से या कोई भी मैटर है आपके पास प्रेडियो फगर रहे हैं तो उससे हेल्प लीजिए आप उनके प्रेक्टिस किजिए अगर किसी किसन में आपको डाउट लगता है तो कॉमेंट बोक्स में हमें बताइए ठीक है और चैनल को भी आप लाइक करते रहे हैं तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं आज की कलास करो सबसे पहला क्यूशन है वह आपके सक्रीन पर आ गया है तो क्या दिया गया है कि अमुक संक्या के घोड़े वैं समान संक्या के लोग गोड़ों की पीट पर बैठ की गई है तो दोस्तों एक ऐसी ही टाइप का किसन हमने प्रीविएस वीडियो में भी किया था वहां पर थोड़ा चेंजमेंट था यहां पर किसन में क्या बोला गया है कि अमुक संक्या के गोड़े वैं उतनी ही संक्या के वेक्ति कहीं पर जा रहे ते यानि जो गोड़ों की संक्या है उतनी ही संक्या किन की होगी वेक्तियों की होंगी ठीक है यानि कि दोनों की संक्या क्या हो गई है इकवल हो गई है बराबर हो गई है फिर क्या बोला इसने आगे फिर यह बोलता है कि उनमें से आधी गोड़े बिमारी की करण मर गए जो टोटल हमारे पास हो गए थे मर गए थे किसी बीमारी के कार्ण उन बीमारी कार्ण मरने के बाद अब जो मैदान में चलते पैरों की बात की जाए तो मैदान में चलते पैरों की संख्या शो आपको यहां पर 120 आपको यहां पर बताए गई है वो संग्या कितनी बताए गई है 120 तो अब आपको बताना है कि बताईए कुल कितने घोड़े थे नहीं कि सुरुआत से बात कि जाए मलने से पहले तो उन घोड़ों कि संग्या आपको यहां पर बतानी है तो कैसे बताएंगे हम दोस्तों यहा हाँ पर गोड़ों की संध्या कितनी है तो हम एक्स मान लेते हैं तो कुल घोड़े हमने माने एक्स कुल घोड़े हो जाएंगे एक्स और आपको यह पता है अगर घोड़े एक्स है तो व्यक्ति भी कितने हो जाएंगे एक्स हो जाएंगे क्यों क्योंकि क्यूशन की पहली ही लाइन में आप से कहा गया है कि इन दोनों की संध्या क्या है बराबर है ठीक है ना इन दोनों की संध्या क्या है बराबर है और फिर इसने ये बोला है कि मैदान में चलते पैरों की संध्या चलते पैरों की बात की जाए चलते पैरों की संख्या यह कितनी दी गई है किशन में 120 दी गई है ठीक है अब इस 120 का मतलब क्या समझोगे आपे कि आधे गोडे तो बिमारी के कारण मर गए है तो आधे ही बचेंगे आधे ही पैदल चलेंगे ठीक है और वेक्ट्यू की बात की जाए तो वो सारे जो वेक्त है हो कहां बैटए है गोडों की पीट बैठे तो ओकलों की पीटवात बैटंगे एक सिंपल सी बात है छाइधक देख गोड़े नहीं अबांच वेक्ती संक्षा तो चलने वाले पैरों को ही देखना है अब चलने वे वाले पैरो की बात कि जाए to at собा एक्सों गोड़े है इन में से आधे मर गए है तो बच कितने जाएंगे एक बटे दो बच जाएंगे ठीक है एक घोड़े के चार पैर होते है तो एक बटे दो इन गोड़ों कितने पैर हो जाएंगे इनके भी चार हो हो जाएगी के बात कि वेक्ति यह तो आदे पेदल चल रहे हैं पर है तो वेक्ति कितने बचेंगे तो हम करेंगे एक विक्ति की 2 पर है तो एक्स-वाइड टू इन वेक्ति कितने पैर होंगे दो से हम multiply करेंगे और इन दोनों का जो addition question में दिया गया है वो कितना है 120 दिया गया है तो इसको हमने cancel out क्या यह हो जाएगा दो फिर यह 2-2 cancel out हो गया तो यह कितना बचा हुआ है 2x plus x equal कितना हो जाएगा 120 और यहां से 3x की value कितनी हो जाएगी 120 तो केवल x की value कितनी हो गई 120 को हम 3 चे डिवैड करेंगे तो हमारा answer कितना हो जाएगा 40 हो जाएगा ठीक है एकस की value कितनी आ गई है 40 आ गई है अब आप से यही पूछा रहा है कि बताए कुल गोडो की संक्या क्या होगी तो वहां पर कुल गोडो की संक्या कितनी थी शुरुवात में 40 थी तो आपका answer कितना हो जाएगा इस question का 40 इसका answer हो जाएगा हाँ अगर आप से यह पूछे कि अब कितने घोड़े पैदल चल रहे है तो आपको यह पता है कि कुल गोडो की सब्सक्राइब कितने बचेंगे 20 ही बचेंगे आपको देखना है कि पूछा क्या गया है केवल उसी का answer देना है आपको अर्जुन बन के चलना होता है अपनी और सी कोई question का answer नहीं करना है जो question attempt करे जो पूछता है आप केवल उसी का ही answer दोगे तो इस question का हमारा answer कि अपना हो गया है चालिस इस question का answer हो गया तो दोस्तों यह था आज का पहला question इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं हमारे second question की ओर तो second question आपके screen पर आ गया है आप एक बार जल्दी से question को रुमाल एक रुपे का आता है तो आधा मेटर लंबा और आधा मेटर चोड़ा रुमाल कितने रुपे का आएगा बिल्कुल सीम्पल सा question है दोस्तों यहां पर देखो find out कैसे करोगे मैं example लेता हूं यहां पर समझाता हूं डाइगराम से कि मानलो आपने पास यह वह रुमाल है ठीक है इस रुमाल की बात की जाए तो इसकी लेंद है जो लंबाई है वह एक मिटर है और चोड़ाई भी है वह कितनी है एक मिटर है और यह अब कितने रुपे का बताया गया है एक रुपे का बताया ठीक है अब आप से क्या पुछा गया है कि आधा मेटर लंबा और आधा मेटर चोड़ा रुमाल कितने रुपे का एगा तो आधा हम कैसे करेंगे यह आधा यहां से हो गया है और यहां से हो गया है यह पूरा एक इसापने आप में चार बागों में डिवाइड हो गया है माला अगर आप इस बाग की बात करोगे तो यह आधा है इसके लिए लंबाई आधी हो गई है और यह चोड़ाई भी कितनी हो गई है आधी हो गई है अब यह चार बाग एक रुपए के यानि कि 100 पैसों से बने हैं तो एक बाग की वेल्यू न कितना होगा यह लंबाई गूना चोड़ाई था एक होता है तो एक यूनिट स्केयर हो जाएगा एक यूनिट स्क्रagar हो जेगा बहला आपको यह पता है किक्शन में दिया है मतलब पैसे होगा तो आप आधे का बताना है तो च्छेतरफल आधे की हिसाब से कितना हो जाएगा लंबाई आदी हो गई है और चोड़ाई भी सब्सक्राइब हो जाएक एक बटे चार स्क्राइब हो जाएगा एक लिए किटनी हो जाएगी यह हो जाएगा आपका 100 और करेंगे हम एक बटे चार से तो आपका आंशर कितना बच गया है 25 पैसे तो इसके किस्ट को विदाउट केलिकलिवेशन भी कर सकते हो बिल्कुल सा कोंचेप्ट था कि एक पूरा हिसापने आप में 100 पैसे का यह निकी एक रुपय का आता है तो इसके च्यार भाग हम ने किये तो जो एक भाग होगा चोटे वाला जो एक भाग होगा उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी 25 हो जाएगी 25 से पैसा हमारा इस कुशन का आंशर हो जाएगा तो यह आपका कुशन से है तो आगे जो थर्ड किशन है वो क्या बोला है यहां पर के एक इट के भटे में सो इंटे थी तापन प्रक्रिया में एक बटे तो उनमें से चार के दो टुकडे और से एक बटे पांच के तीन टुकडे हो जाते है तो बताएगे अब कितनी इंटे से से पूरी बची हुई है ठीक है यहां किसन में आपको दिया गया है कुल इंटे तो इंटे आपको दी गई है तो जब इनकी तापन प्रक्रिया हमने की ठीक है ना इनकी तापन प्रक्रिया हमने की तो उनमें से क्या हुआ एक बटे चार तो सो का एक बटे चार करेंगे हम तो कितना आ जाएगा तो सो का हम एक बटे चार करेंगे तो यह कितना आ जाएगा 25 यह 25 इटे क्या हो गई है द 100 में से 25 इते दो कोड में इअगर रुश हूं तो पीछ जो इते बच गई कितनी बचित्नी बची होई कितने पीचेत्र का और भी आगे में कहा गया है कि जो खेच एक बटे 5 जश से रिटे बची थी उसका एक बेंटय 5 रिस से हो गया था 3 तुट गये तो पिर सेत्रे का हम 5 करेंगे तो यह कितना आजाएगा 15 राय जाएगाई 15 रहें तीने टुकड़ी हो गई है तो अब आप से यह पुछा गया है कि बताएं बSec mo रिफ शिल강र नसलव सधों आ से से पूरी इटों की संख्या कितनी हो जाएगी यहां पर यहां पे आप उपर मतलब क्या है जूट की इसका मतलब है उते इस कितनी बचेगी हम सो मेंस कर देंगे इन दोनों की वैलु को बंडिंदे की चालिस को हम माइस देंगे Am I जो अपने आउप में पूरी है 60बं क्या है यहां पर आपकी पूरी barchy यह थिक है तो आपका कौन सा कुछ नमबर था भी आपका के लिए हो गया है ठीक है चारों आपको यहां पर दिये गई है तो इसमें आपका आंज़र कितना हो जाएगा साथ हो जाएगा ठीक है यह आपका किस्वन क्या हो गया है complete हो गए है इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं हमारी next question कि ओर तो next question में क्या दिया गया है next question में बोला गया है कि एक बंदूक से 11 बार गोली छोड़ने में 60 second लगते है तो बताईए 8 बार गोली छोड़ने में कितना समय लगेगा कि कोई एक बंदूख है उस बंदूख में से अगर आप 11 बार गोली छोड़ते हो तो कितना समय लगता है तो इसी प्रकार अगर हम 8 बार गोली छोड़े तो कितना सेकेंड का समय लगाएगा यह भी बिलकुल आसान सा क्यूशन है लेकिन कॉंसेप्ट बड़ा लाजवाब है इसका ठीक ह है वह एक काम होने के बाद ही तो टाइमिंग की स्टार्ट होगी जैसे मालो मैं यह कह दो कि मैं प्रतीक 20 मिंट के बाद पानी पीता हूं इसका मतलब क्या है कि एक बार तो मिने को पानी पीना पड़ेगा ना एक बार पानी पीने के फिर वहां से इंटर्वल स्टार्ट हो की एक बार मैंने पानी की प्या फिर महांसे से की स्टार्टिंग और 20 मिन से की कि से तबिख्य से कैसे होगा कि एक गोली हमने यह चोड़ी एक बार सिर्यहें दो तीन च्यार पांच छैसाथ आठ नो दश ड्यारा यह ग्यारा वार हमने गोले को छोड़ा तो इन 11 गोड़ी को छोड़ने में जो हमें समय लगा था वो 60 सेकिंड का था तो इनके बीच में इंट्रवल कितने आए होंगे एक इंट्रवल यह हो गया फिर एक यह दो फिर तीन च्यार पांच छह साथ आठ नो दस तो इंट्रवल कितने हो जाएंगे यहां पर दस इंट्र इंट्रवल में 10 इंट्रवल में हमें साथ सेकिंड का समय लगता है तो एक इंट्रवल की वैल्यू कितनी हो जाएगी यहां पर एक में इंट्रवल की वैल्यू हो जाएगी साथ को हम डिवैड करेंगे दस से तो कितना आ जाएगा 6 सेकिंड आ जाएगा ठीक है इसका मतलब क है आपने एक गोली छोड़ी फिर 6 सेकेंड के बाद आप दूसरी गोली को छोड़ दोगे फिर 6 सेकेंड के बाद आप तीसरी गोली को छोड़ दोगे ऐसे कंटेन्यू 11 तक करोगे तो वहां पर टोटल समय कितना बन जाएगा साथे सेकेंड का बन जाएगा यही इसका आठ बाद गोली छोड़ेंगे तो आठ का मतलब क्या हो जाएगा साथ इंटरवल हो जाएगे कितने हो जाएगे साथ इंटरवल तो साथ इंटरवल की जो वेलू होगी वो किसकी कोल होगी अगर एक इंटरवल की वेलू 6 है तो साथ इंटरवल की वेलू कितनी हो जाएगी बार गोली छोडने में कितना समय लगेगा बी 40 सेकंड का हमें समय लगेगा यहां पर आपको एक चोडनी पड़ेगी पहले एक ओली छोडने के बाद आपका इंटरवल स्टार्ट हो गा तो टोटल आठ डिया गया है तो एक क्या करना पड़ेगा आपको कम करना पड़ेगा ठीक है यहां सुदवात में भी हमने ऐसा ही स्ट्रेप किया है कि 11 आपको दिया गया था लेकिन 11 की बात की जाती है तो क्युषन 5 आपके सेखरीन पर आ गया है आप जल्दी से रीड खिजी एसी हीटाइप का क्यूषन है यहां पर आपको घड़ी का आगया है 這個 क्यूषन में क्या गया है की एक घड़ी 12 बार बजने में 33 सेकंड का समय लेती है तो बताइस में कि इतना समय लेगी ए गड़ी है वह 12 भारबा बजने में 30 सेकंड का समय लेती है तो 12 बार बजेगि तो एक बार वैं उसकोnies co starting करनेगी पड़ेगी होने के भाद फिर दूसरी बार बजेगी तो बीच्मी एक इंटरवल बन फिर दूसरी से तीसरी बार बज़ेगी फिर एक इंटरवल और बन गया है यानि कि टोटल हम बात करें तो बारे बार बार बजने में कितने इंटरवल आएंगे तो हम क्या बोलेंगे ये 12 बार बजने में 33 सेकंड का समय लेती है यानिकि 11 इंटरवल की value कितनी हो गई है 33 सेकंड हो गई है और एक इंटरवल की बात करें हम एक इंटरवल की अगर हम बात करें तो ये value कितनी हो जाएगी हम 33 को divide कर देंगे 11 से तो फिर यहां पर calculation कितनी बचेगी 3 बचेगी एक इंटरवल कितने का हो गया है 3 सेकंड का हो गया है अब आप सी पूछा क्या गया है कि यह गड़ी 7 बार बजने में कितना समय लेगी तो 7 बार बजने का मतलब क्या समझोगे आप इंटरवल कितने आ जाएंगे अगर उस गड़ी को 7 बार बजना है तो 7 बार बजने में हमारे 6 इंटरवल आ जाएंगे अगर एक इंटरवल 3 के बराबर है तो 6 इंटरवल की वेल्यू कितनी हो जाएगी यह हो जाएगा 6 गुना में 3 यनिकी अठारा सेकिंड का वो समय लेगी वो गड़ी है वो 7 बार बजने में कितना समय लेगी अठारा सेकिंड का समय लेगी ठीक है यह भी कुछन आपका कम्पलीट हो गया है इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट कुछन क्या दिया गया है कि एतिहाशिक सतलों का भर्मन करते हुए एक प्रियक्टक में पूछा कि यह समारख कितना वरष से पुराणा है मारख दर्शक ने उतर दिया कि यह समारख 50 वरष से अधीक पुराणा है इसकी सही आयू दो वरष पुरव एक वरष संख्या थी एवं दो वरस बाद एक घंसंग्या हो जाएगी तो इस समारक की वरत्मान आयू क्या होगी दोस्तों अगर इस टैप का कभी भी कुछन आपको मिलता है तो आप उसको ओप्शन की सहायताई से करना ठीक है यहाँ पे बेसिक का यूज करोगे तो आपको टाइम लग जाएगा क काफी तो आप यहाँ पे ओप्शन की सहायताई से हम करने का परियास करेंगे तो सबसे पहला जो ओप्शन दिया गया है एक बार किशन में है क्या वो देख लो कि आज उस समारक की आगर हम वरत्मान आयू की बात करें तो वरत्मान आयू का हमें नहीं पता वो आयू कितनी ह लेकिन हमें यह पता है कि दो साल पहले जो यह आयू थी वो अपने आप में क्या थी एक पूरण वरग संख्या थी जबकि दो साल बाद की हम बात करें तो दो साल के बाद जो आयू होगी वो क्या होगी एक पूरण घंसंख्या होगी ठीक है तो यहां ओप्शन की सहायता हम ल कितने का रहा वागा दो साल बाद रहा होगा रहा वागा किसीका क्यों बढ़ेगी हैँ यहां पे फूर्ण है घंड बोला गया है ना किसी का गन नहीं बनता मैं नहीं बनता तो option A क्या हो गया है हमारा गलत option B की बात कि जाए तो option B में आपको दिया गया है 343 तो 343 से दो साल पहले आएंगे तो यह हो जाएगा 341 और दो साल बाद हम बात करें तो यह कितना हो जाएगा 345 और इन दोनों वेल्यों की बात कि जाए तो यह अपने आप में एक घंड नहीं है और यह अपने आप में के वरग नहीं है तो यह option B क्या हो जाएगा हमारा गलत हो जाएगा फिर यहां पर option C की हम बात करें तो option C में दिया गया है आपको 216 वरस तो 216 से हम 2 साल पीछे आएंगे तो यह हो जाएगा 214 और यह कितना हो जाएगा 218 किसी का भी घंड नहीं होता और 214 भी किसी का घंड नहीं है इसका मतलब यह भी क्या हो जाएगा हमारा गलत हो जाएगा और लास्ट का जो हमारा option बचा है D यानि की option में 123 आपको द 126 क्या है 125 अपने आप में एक पूरण घं संख्या बनती है ठीक है ना एक पूरण घं संख्या बंती है एक इसका घंड पछीнов यह 5 का घंड होती है 5 की power 13 का देंगे तो हम कितना जाएगा 120 क्या초कर यहां पर बाथ यानिकि आज उस समारक की जो आयू है वो कितनी है 123 है तो इस क्यूशन का हमारा जो आंसर बनेगा वो ऑप्शन है डी हो जाएगा ठीक है तो दोस्तों ऐसा क्यूशन जब भी कभी आपको मिलता है एजवारे क्यूशन भी आपके है स्यात्ति की माता-पिता की आयू देगा या विलिए और यहां पर आ गया है और कुश्न में क्या दिया गया है कि दस गाएं दस बौरा घास दस दिन में खाती है तो बताईए एक गाएं एक बौरा घास कितने दिन में क्यूशन है आपने मैथमेटिक्स में जो आपका चैप्टर आता है work and time का समय और कालिये का तो यहा करें इसका आंच्वर दे सकते हो लेकिनम आपका तरिक्का बताता हूं कि च्रीक क्या रहेगा इसे वरकार करेका दोस्तों यहां जो दिएगadamente इसको balance करेंगे तो यह equal हो जाएगा M2, D2, H2 और divide किसे करेंगे हम W2 से ठीक है जहां पर M का मतलब होता है man Man के जगह कोई ओरत भी हो सकती है कोई जानवर भी हो सकता है ठीक है D का मतलब होगा day यानि कि दिन H का मतलब होगा घंटे ठीक है गास बताया है इसने 10 बोरा घास तो घास खाना अपने आप में क्या है एक कारी है तो divide यहने के समय यह जो कारी है वो कितना है 10 बोरा घास है तो 10 और कितने दिन में खाती है 10 दिन में खाती है तो दिन के संग यहां पर कितनी हो जाएगी 10 हो जाएगी हावर की बात की जाए तो हावर की यहाँ पे value नहीं दी गई है आपको ठीक है तो एक साइड हमारी equation यह हो गई है और equal जो आप से पूछा गया है क्या पूछा गया है कि एक गाए एक बोरा घास तो घास की value यह नीचे हो जाएगी एक बोरा घास कितने दिन में दिन हमें find out करना तो हम इसको डीटू ही रहने देता हूं ठीक है अब इस equation को हम balance कर लेंगे तो दस से दस कैंसल हो जाएगा तो यहाँ पर डीटू कितनी आ जाएगी दस आ जाएगी तो आपका answer भी कितना हो गया है दस हो गया है यह एक गाई एक बोरा घास कितने दिन में दस दिन में वह एक बोरे घास को खा जाएगी ठीक है ना तो आपका answer क्या हो गया है यहाँ पर दस दिन यह क्या है दस दिन आए है ठीक है तो यह था आपका किश्व नंबर से नेक्स जो क्यूशन आपके सक्रीन पर यहाँ पर दिया गया है इसमें बिल्कुल सेम ऐसी ही प होगी बिल्कुल सेमें है है कि यहाँ करेंगे तो यहां में की बात कि चांगे कितनी तो पचास है तो गड्रोमिय मिल्कुल करते हैं अपने आप में और कितने दिन में खोड़ेंगे यानिकी की वेल्व ही हम find out करेंगे तो यहां से यह जीरो से ंपनिट में अपन्स लाइगा में हो जाएक जाएगा उपर कितना हो जाएगा केंसे लाइगा यह क्याया चाहर में 5 यह 56 55 एयों कितना बच गया दस गड़ना में 3 योगी 30 सब 41 SUSी गड़ों को कितने 매 new देंगे 3 दिन में और और θα सुन आपको यहाँ दिया गया है इस कि सौन का आनसर कितना हो ओ गया है यहांब मेरे कहने का मतलब यह रहेगा कि अगर इस तायब और किम अब बहु आपके पास आता है तो आपको इस फोर्मूले का यूज करना है फोर्मूला क्या था हमारा M.D.H का आप इसको नाम दे सकते हो कि M.D.H का फोर्मूला ठीक है आप mathematics पढ़ते हो तो ज़्यादा explain करने की आवशकता नहीं है समझ गए होंगे कि कहां से आता है ठीक है तो यह हमारा complete होता है अब हम आगे बढ़ेंगे हमारे next question की ओर तो next question में क्या दिया गया है आपको कि चार भाईयों की आयू में चार चार वरस का अंत्र है यदि सबसे बड़े भाई की उमर सबसे चोटे सम MARTIN हैं तो बताएं सबसे बड़े की उमर क्या होगी यहां पर दोस्तों क्या है कि चार भाई से थिक है ओव च्यारवजों की भाईयों की इप आ 인त्र 15 बात की बाद कि बीच में कितने को X मानता हूँ मैं यहाँ पर लिख देता हूं कि छोटे भाई कि आयू कि चोक्ते की लाइस कितनी हो कप अच्छेएगी एडर कि सब्सक्राइब कि वाला एक तो बड़ा बुर्ष की एकस प्लेसे चार का प्रेक्तना हो जाएगा इस में चार अगर उनके हम धें। एकस प्लेस बारा होना चीए लेकिन यह कितना है तो यहाँ पर इसको ़ा एकस लिंगे हम बैलेंस कैसे करेंगे कि टू एकस की वेलु हो गई है एकस प牡़्स से ट्वेल तो यहां से यह San साड हमें हम तो दो एस माइनस एकस ब्राबर 12 यह बचए गा एकस के वेलु कहो ऑल 12 यानि prophets सबसे छोटे वारा जो भाई थे कितने साल का था 12 साल का ठीक है और सबसे बड़े वारा कितने का उजाएगा 12 कितना हो जाएगा 24 हो जएUh बताइए सबसे बड़े भाई की उमर क्या होगी ने किवी सबसे वाले बाई है उनकी अलगी 24 वरस होगी और तो इस क्यूशन का आंसर कितना हो जाएगा 24 हो जाएगा आप इस क्यूशन को option की सहायता से भी कर सकते थे अब इतनी तो capacity आप में भी आ गई होगी कि हम option की सहायता से कैसे करते हैं काफी क्यूशन मैंने यहां पर सोल भी करवाए कि option को हम eliminate करेंगे ठीक है ना तो option के सहायता से यह बोला गया है कि एक कुते के गले में 7 मीटर लंबी रहसी बहांदी गई है तो वह कितने वरक मीटर 6 त्रफल में घूम सकता है और 4 उप्षन आपको यहां पर दिये गई है यह आपका एक्जाम में आया हुआ क्यूशन है थोड़ा सा ध्यान से सोच इस क्यूशन में क्या दिया गया है इसने कहा है कि एक कुट्टे के गले में साथ मेटर लंबेर ऐसी बांदे गई है ठीक है अब आप से यह पोचना चाहरा है कि बताइए जो यह कंफिया बंदेंगा दोस्तों में बैठे हुए गर्ण हें हम रख का अंच यहां पर जो बांदी गई है वह कुछ तe गले में बढ़े हैं चहां को 53 अब को यह पता है कि एक खुछ गले में अपने ऑन ऐसे क्वैब के इस सख्ता है मांनते हैं गले में रस्यापने बांदी हो चाहे 5 मिट्रे किसी ANYımं Apostle गूम सकता है तो इस क्यूशन का जो आंशर होगा वो क्या होगा कोई निश्ची छेत्रे नहीं होगा जो की ओप्शन नंबर फोर में आपको शो क्या गया है ठीक है अगर वो यह बोल दे ति 7 मिटर लंबी जो रश्ची है कुट्टे गले में वो एक पोल से एक पेड़ से या एक खंबे से बांदी गई है तब हम एक एक जट्रफल बता सकते हैं कि वो इतने इतने एरिया में क्या करेगा चकर लगा सकता है यह गूम सकता है लेकिन यहां पर ऐसा कुछ नहीं कहा ग तक जा सकता है तो इस कुछन का हमारा आंसर क्या बना है दोस्तों कि कोई निश्ची छेत्रे नहीं होगा ठीक है ना इसी को ही बोलते हैं हम मैथमेटिकल विजिनिंग यह क्या करेगा क्यूशन बिल्कुल सिंपल देगा लेकिन जो समझने का तरिका होता है वो क्या हो जाए ठीक है ना और रिजिनिंग का तो आपको पता है रिजिनिंग का मतलब क्या होता है रिजिनिंग को सब्जेक्ट नहीं होता रिजिनिंग क्या होती है अपनी मान सिखता होती है अपनी तरक सकती होती है कि हम कितना गेन कर रहे हमारा IQ क्या है तो इस कुछन का आंसर हमारा हो स्टेटमेंट क्या दी गई है कि एक बस आगरा से रवाना होती है जिसमें आदमियों की संख्या महिलाव से दो गुनी है बस अगले सहर मथूरा में 20 आदमी उतर जाते हैं और 10 ओरते चड़ जाती है अब बस में दोनों के संख्या पराबर है तो बताइए आरम में कितने यात हो जाएगा और जो त्रिक करोगे और पुरा कॉंसेट रहेगा वो मैं अभी आपको यहां पर समझाता हूं कि क्या होगा जिनके आंसर आ गई है वो मेरे को कॉमेंट बोक्स में बताईए तीम के दावरा आपके कॉमेंटे रीड कर लिए जाएंगे ठीक है अब मैं इसका आ बढ़ा रीड करते हैं कि एक बस आगरा से रवाना होती है जिसमें आदमियों की संख्या महिलाव की संख्या से दो गुणी है कि एक बस चली उसमें दो ही कंडिट है ठीक है ना यानिकी महिला है और क्या है पुरुष फिर वहां पर अगर आदमियों की बात की जाए तो महिलाए कितनी आदमी है तो आप मान लो कुल महिलाव की संख्या उस बस में कुल महिलाव की संख्या तो कुल महिलाए हम कितनी मान लेते है एक्स मान लेते है तो अगर एक्स कुल महिलाए है तो कुल आदमी कितने हो जाएंगे कि इसका डबल हो जाएगा ठीक है ना यानिकी आदमियों किसंगे कितनी हो जाएगी टू एक्स हो जाएगी और यहां तक अगर हम यहां तक बात करें तो इन से कुल यात्री ओ किसंगे कितनी हो जाएगी कुल यात्री यहां पर हो जाएगी X प्लस 2X तो टोटल कितना बन गया है यह 3X यानि कि 3X क्या है उसमें यात्री है अब फिर क्या बोला कि अगले सहर मथुरा में 20 आदमी उतर गई टोटल आदमी कितने थे अभी तक बस में 2X 2X में से 20 आदमी उतर गई और कितनी महिलाई चड़ जाती है 10 महिलाई चड़ जाती है महिलाई कितनी थे अपने पास X कितनी चड़ गई है 10 तो X में प्लस 10 हो जाएगा क्या था दोबरा देखिए कि कुल आदमी थे उनमें से 20 उतर गई और 10 ओर चड़ गई तो 10 को हमने यहाँ पर add कर दिया और फिर अब बोला है कि अब बस में दोनों की संख्या एक समान है यानि कि ये दो दोनों value ये अपस में क्या है बराबर है ये question में ही दिया गया है तो अब आपसे ये पुछा है कि बताइए आरंब में क्या पुछा है कि आरंब में कुल कितने यात्री सवार थे यानि कि हमें 3x की value बतानी है कितनी होगी तो यहाँ से इसको balance कर दीजी ये कितना हो जाएगा 2x minus x equal ये 10 और minus का 20 उस सेड़ में जाएगा तो क्या हो जाएगा प्लिस 20 हो जाएगा तो ये कितना बचेगा x की value कितनी आ जाएगी दोस्तों यहाँ पर 30 आ जाएगी ठीक है अब क्या है पुछा आपसे ये गया है कि कुल यात्रियों की संक्या बताएगी शुरुआत में उस बस में कुल कितने यात्री थे तो कुल हमने 3x मानने है तो यहाँ पर x की value अगर 30 है तो ये value कितनी हो जाएगी तीन गुणा में 30 यहने कि सुरुवात में उस बस में कितने यातरी सवार हुए थे 90 यातरी सवार हुए थे ठीक है इसी किस्व में मालों आपसे यह पूछा जाता कि बताए आरम में उस बस में कितनी महिलाए थी तो महिलाओ की संख्या कितनी हो जाएगी हो जाएगी और आदमthink किए संक्या कि बात की जाए तो कितनी हो जाएगी वह आपर 60 हो जाएगी तो बन गए है यहां पर हमएं लगता है तो मेरे को comment box में आप बताईए तो यह chapter आपका यहीं पर ही complete होता है तो दोस्तों क्या है कि जितना भी chapter हमने यहां पर cover किया है इन चार class में तो उन चार class को आप attend कीजिए ठीक है कोई कुछन आपको नहीं आया एक बार दो और आप वीडियो को देखिए फिर भी नहीं आया है तो मेरे को आप कोमेंट बोक्स में बताईए या वर्ट्षब पे बताईए जो भी आपके पास आपको डाउनलोड कीजिए वहां से वीजिनिंग के मैथमेटिक्स के ठीक है इनके प्रेक्रिश एट भी आपको अविलेबर करा दिये जाएंगे लिकिन यह तब आप कोंटिन्यू इन वीडियो के साथ बने रहोगे ठीक है ना आप कोमेंट करोगे हमें पदा लगेगा कि ह हमारी वीडियो वह देखी जा रही है तो उनको भी हम सोल करने का परियास करेंगे ठीक है तो आपको सक्सेस होना है तो अपने रिडिंग किये ठीक है ना पढ़िए आपका स्लेक्शन शूर है कोई नहीं दोख सकेगा आपका स्लेक्शन पक्का हो जाएगा तो दोस्तों परिये लेंगे हम एक नई चैप्टर के साथ और चैप्टर नेक्स्ट वह भी आपका लाजवाब चैप्टर लेके आएंगे शांदार टोपिक आपका ठीक और इंपोर्टेंट भी रहेगा जितने भी आपके इंपोर्टेंट टोपिक है पहले हम उनको ही कवर करेंगे तो थेंक्यों दोस्तों आज के लिए इतना ही काफी है मिलते हैं हमारी नेक्स्ट क्लास में ओके